जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी राम भक्तों पर गोली चलाने वाले लोग हैं राम के स्तित्तों को नकारने वाले लोग हैं मर्यादा प्रसुत्तम प्रवसीर राम की इस्तुरी सत्ता को चनौती देने वाले लोग हैं प्रवसीर राम की इस्तुरी सत्ता को चनौती देने का काम कर रहे हैं और इत्यास गवा है जिसने भी इस्तुरी सत्ता को चनौती दी है उसकी दुर्गती हुई है जो राम गोपाल यादो कह रहे हैं अयोध्या में इस राम मंदिर के लिए इस सनातनास्ता के साथ खिलवाड है समाजवादी पार्टी हो या कॉंग्रेस इन दोनों का जो चरित्र है यह हिंदू बिरोधी है और राम बिरोधी है जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी राम भक्तों पर गोली चलाने वाले लोग है राम के स्थित्व को नकारने वाले लोग है मर्यादा प्रुसत्तम प्रवसी राम कि इस स्थरिय सत्ता को चनौती देने वाले लोग है ये लोग हैं तो इनसे ये उमीद करना कि भारत की आस्ता का सम्मान कर सके भारत के राष्ट नायकों का सम्मान कर सके आजादी के आंदोलन में जिन कांतिकारियों ने महान स्वतंतरता संग्राम सेनानियों ने अपना योगदान दिया था उनके प्रति सर्धा का भाव रख सके ये अपने आप में एक इन लोगों से उमीद करना ही अपने आप में बेमानी है राम गोपाल यादो का जो बयान है ये समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के साथ इंडी गड़वंदन की वास्तविक्ता को प्रदर्सित करता है और ये दिखाता है कि नकेवल वोट बैंक के ले लोग भारत के आस्ता के साथ खिलवाड कर रहे हैं बलकि प्रवस्तिर राम की इस तुर्य सत्ता को चनौती देने का काम कर रहे हैं और इत्यास गवा है जिसने भी इस तोरे इस सत्ता को चनौती दी है उसकी दुर्गती हुई है पधार मंतिय जी ने भी एक इंटर्जू में कहा है कि विपक्ष वरा राम मंदिर के फैसले को बदलने की मंशा एक खतरनाक इशू है देखो ये लोग तो हमेशा से अयोध्या में इसे राम मंदिर का बिरोध करते रहे हैं कॉंग्रेस हो, सपा हो, आरजडी हो, बीमके हो, इस सभी नेशनल कॉन्फरेंस हो, इस सभी एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं जिनकी भावनाएं हिंदूओं की विरोध में जाती हैं, भारत की आस्ता की विरोध में जाती हैं जिनका चरित्र तुस्ती करण की नीति को पोसक करने वाला आतंगवाद समर्थक और मर्यादा प्रसुतम प्रवसीर नाम के आदर्सों के विप्रीत जो लोग सदे आचन करते रहें हैं, ऐसे लोगों से इस से ज़्यादा उमीद नी की जा सकती है लेकिन इस सुरी सद्टा को शनौती देने का मतलब बिना सकाले विप्रीत बुद्धी और यही बक्तब्य इन लोगों के आरे इन की वास्तिविक चरित्र को जन्ता के जनार्दन के सामने ये रख देरा है हमेशा इनका प्रियास था, इंडिक अड़बंदन से जुड़े वे जितने लोग हैं, कॉंग्रेस ने सुरू से प्रियास किया कि आयुद्या में राम मंदिर की मामले में माने नयायले से फैसला ना ने पाए, खुरोड़े अठकाते थे, इस सुयम बैरियर बने वे थे इसके बाद जब ये मामला माने उच्चितम नयायले में भी गया, तब भी इन्होंने नो वर्स, आठ, साथ, आठ वर्सों तक कुछ भी नहीं होने दिया इसमें तो बाद में मोदी जी के नित्रतों में जब सरकार बनी, और फिर प्रकरिया आगे वढ़ी, फिर राज्य में भी सरकार बनी, और फिर इस प्रकरिया को तीजी के साथ आगे वढ़ाया गया, आज माने उच्चितम नयायले ने फैसला दिया, आधने प्रधान मंत्री जी के म यक्त कर रहा है एक नई उद्या का दर्शन कर पा रहा है तो स्वाभाई कुरुप से कॉंग्रेश सपा या इंदी करवंदन से जुड़े वे लोगों का जिनका चरित्र ही राम विरोधी है भारत विरोधी है आतंग बाद समर्थक है राम द्रोहियों के साथ लोग खड़े व ऐयोध्या में इस राम मंदिर के लिए ये सनातनासता के साथ खिलवाड है कोटी कोटी राम भकतों का अपमान है और जिन लोगों ने अपना पुरा जीवन राम मंदिर के लिए समर्पित किया है उन सब की आसता पर कुठारा घात है बारत का समाच इसको कताई स्वीकार नह जवाब कि